आज मैं एक बार रियक्शन करने जा रहा हूं मोवी बेगम जानका जिसमें की विद्यावालन लीड रोल में हैं लेकिन मैं बदाना चाहूंगा पत्से पहले कि अगर आप अपनी फेमिली मेंबर्स के साथ में कर ये मोवी देखने का या पिर इसका ट्रिलर भी देखने का या प्लान के बना रहे हैं तो कि डूंट दू इट बेसिकली ये एक वैसे देखा जाए तो 1947 की स्टोडी की ऊपर बेज़ जा है आपना िखते हैं इसके बास में भात करते हैं ने के दियालोक्य इस था स्टोड़ी स्टोड़ाय조 एंसे हम परते इस तो कि आपनी वह मोष्डiğ स्टोडमे आपाद पास की बास इस लूमें डालोक तो सब्सकत है एक ये देखने suburbs म mें दखते हैं हिंदुस्तान के आखरी वाइसरोय लॉर्ड मांबैटन के फरमाद में एक मुल्क के दो हिस्से करती है हिंदुस्तान और पाकिस्तान एक अहानी ऐसे ही एक घर की है जिसके बीच से ये तलवार सी लकीर सर काटते हुए निकली तो सही मगर बाट नहीं सके बाप, भाई, बेटा, शोहर बेगमजान की चौखटके उस पार हर मर्त मुर्का होता है तीन तांगो वाला मुर्का बेगमजान अज मारा मुल का साद हुआ है अब जशन नहीं बनाई तवाइफ के लिए हर दिन एक जैसा होता है मास्टर एक बार बत्ती बुझी, तो सब एक बेगमजान कहन दिया कि सिरफ जिसंदी नहीं सड़े दिल दी भी कोई कीमत हो दिया यह बड़े-बड़े सरकारी अफसर है एविक्शन नोटिस लेकर आए है यह कोठा खाली करना होगा बेगमजान इस कोठे के बीचो बीच हिंदुस्तान और पाकिस्तान का बॉर्डर निकलेगा जनाब आप जिसे जुबान से कोठा और दिमाग मेर अंडी खाना सोच रहें न यह मेरा घर है मेरा वतन और इससे पहली कि कोई हमें यहां से हटाए हम उसके हाथ, पैर और जिस्म का वो क्या कहते हैं पार्टिसन कर देंगे सरकार की बात मान लो यह कोठा छोड़ कि चली जाओ अखा तो दिखो कुटों की देगमजान तो आके कह रहे हैं कि कोठा खाली करना पड़ा तो ठने ही अठवाया, तो तार का काम रुक जाएं कुछ मामलों के लिए बेसरकारी मुलाजम भी होते हैं कबीर, हिंडू भी होड़ शगदा है, मुजल्मान भी बोलो किस दा कान तमाम करवाना है बहुत बुरी मौत मरोगी बेगम अब जू भी हो, भिक्पंगों की तरह नी, रानी की तरह मरोंगी अपने महल में ज्यादा से ज्यादा लोग जुन्दा रहें, इसले कुछ लोगों की कुर्बानी देले पड़ेंगी मांदर, चौज, साले, घंटा चोड़ेंगी इमागाण इस जम नो खतम किये बिणा, आसी इत्थो नई जावाँगी एक महीने का वक्त है, सिर्फ एक महीना महीना में गिनना आता है, साब हर बार साला लाल करके जाता है बार अपरेल दोजर सत्रा को रिलीज होने जा रही है और इसके डायलोग सापने सुने होंगे जो की बहुती टेंजरस हैं और इसका सिंसल सा कंदेप्रिप्रिस मुवी का इनका जो कोठा है, कोठे के पीचों पीच हिंदुजवान और पाकिस्तान की सरहध है और सारी मूवी उसके इर्दगर्द भूंती है और इतके ये लाइब कैसे अपने कोठे को बचाना चाहती है सब कुछ मूवी में दिखाये गया बहुत अच्छे से विद्यवान वैसे भी अपने एक्टिंग के लिए अच्छे से जानी जाती है पुरी इंडॉस्ट्री में और सब उसके एक्टिंग को पज़न करते हैं So guys, I hope मेरा डियक्शन जो है मूवी के ड्रिलर का वो आप सबको पसंद आया होगा अगर पसंद आया है तो प्लीप आज लाइक, सब्सक्राइब और कमेंट चे रूप करें Thank you